आपने रेस्लिंग के मुकाबले देखे होंगे कबड़ी के देखे होंगे चुपेड़ों के मुकाबले भी देखे होंगे पर आज यहां होने जा रहा है पंजे का मुकाबला तो चलें बैठ के देखते हैं कौन जीता है कौन हारता है टेकनीक आमाती है या ताकत चलें देखत व करेना और साराश हैंड, क्याना और साराश हैंड अच्सापन झाल झाल अपको प्रगर sih दिंग में खिर ना हुआ है यूज है यूज है हुआ है हुआ है यूज है अरफटार वसस दागा यूज है टग जाह यूज है वाह ताः जागी ईडली आखने रह बने जो दोगा समय और चाह बाद समय, समय और चाह बाद समय, समय और चाहए, जोगाभा आए लेंगी समय, समय हादू! कर दो! लगसे हैंजारी जढ़ाइ sound ब meglio लगसे हैंजारा कर दोलों सिंगteri कि रहीना शुक्ते तौरो जावे लेस सुड़िंसा। शुर बाईने ने कि रaken time to go तौरे शुडर लाहीना। रूच्छान तौरे रहीना!! जादिन तौरे लेडरे शुमला तौरेस पजाब मिस्स पंजाब हुमारे सब मुझूद है जो आम रैसलिंग का मुकाबला जीती है रही दा कैसी है आप शुकर अला के ठीक हूँ कितना मुश्किल था बिलकुल निलागा इंक कमपटिशन ज्यादा नहीं मिला इस वज़ा से अच्छा तीन मुगाबले आपके लगातार हुए और तीनों में आप ऐसे आई और ऐसे चली गई यह क्या था बट यह कि मुझे कुछ सीखने को मिला तू भी आनस मुझे कुछ बिलकुल एक लिए मैं पाकसान कबड़ी के लिए और इस शाल कबड़ी की प्लेयर हूं माशाला माशाला इतनी सारी गेम्स आप खेलती है और यह कब से स्टार्ट की आर्मरेस आज जी अलो जी आज से स्टार्ट की और जो पचारे पाइंट-पाइंट साल से खेल रहे हैं और आज भाएंट-बची जो हारी है वो कह रही है कि मेरा फाड़ नहीं था और यह जो है मेरे साथ दानली हूई है तो इसके पर में के बहुता है सर देखे बात दानली की नहीं होती जब बात रैफ्रीज की बात आई है तो उनका डिसीजन जो है वो आखरी फैसला है जाए वो उसके बस कोई आर्गी नहीं होता, that's why वो कह देते हैं मेरे साथ जाती हुई है तुछ लोग बरदाश्ट नहीं कर पाते हैं और अपनी गेम्स भी छोड़के चले जाते हैं स्पोर्ट्समेन स्पिरेट पेशन है, हार जी जिंदगी का इस है मैं भी किसी से हाथ सकती हूँ, तो क्या मतलब मैं अपना स्पोर्ट्समेन स्पिरेट छोड़ दूँ हैं नहीं इस पे वो बात याद आगी, गिरते हैं शासवार ही में जांग में अलिष्बा निखभी मर्सा मझूद हैं। अलिष्बा ने दो मुकाबले बढ़े अच्छे खेले, तीसरे मुकाबले में के बैटल लगे यह हूई, के फाउल्स होगें। किस तरह से हुए, वो अलिष्बा से जानते हैं, अलिष्बा पताएं किस तरह से हुआ हुआ है? पहले तो जब ग्रिप कर रही थी ना वो तो वो जब आप ग्रिप करते हो ना तो आपका हाथ पार्लेल होता है ठीक है आप अपने हाथ पार्लेल रखते हो और फिर आप ग्रिप बंद करते हो ठीक है फिर रेफ्री जब गो कहते है तो आप जोड लगाना शुरू करते हो अब जो कोई घ्रों में और जो खेलना चाहती है पर हिंमत नहीं जुटा अपाती है हिम्मत की बात यह है कि गर्स देखें जब आप लोगों को प्लाटफरम प्रवाइट किया जाता है अभी आप देखें कितने बड़े स्केल पर ये इवेंट करा रहे हैं ठीके ना बात यह है कि थोड़ी हिम्मत करो आओ इस डर से के आप हार जाओगी या आप जीतोगी नहीं या इंसल्ट हो जाएगी इन डरों से नहीं बैठते हैं ठीके ना निकलो ट्राइ तो करो गिवेट ट्राइ ओविसली अचा माशाला आपके डूले भी बड़े बड़े हैं आम लड़कियों के निस्बत बड़े बड़े आम लड़की वाली बात तो हर लड़की खास होती है ना हर लड़की खास होती है हर लड़की इतनी पावरफुल होती है वक आप करो थोड़ी स्किल्स मैंने सुने हैं कि आप LGS और बीकन आउस इनकी भी चेंपियन है जो इनके मुकाबलेज होती है तो कब से खेल रही है चार साल से और बल्के सिर्फ खेल नहीं रही हूं इवेंट कराब ही रही हूं मेरे स्कूल में जो इवेंट हुआ था ग्रामा फेस्ट ठीक है ना बड़े सालों से इवेंट हो रहे हैं ठीक है उसमें बलके मैं हैट थी मैंने मैच्छ कराए हैं और बहुत मैच्छ कराए हैं पहली तफार नहीं है नूब नहीं हो ठीके ना बड़े अर्से से कर रही हूं माच तक तो आओ तो इस तरह के इवेंट्स होते रहने चाहिए क्योंकर गर्ल्स मैंने तो पहली दवा देखा है कि आर्प वैसलिंग के अंदर गल्स आरी है अच्छा एक और गेम चल रही है बायर बोरे उच पेडे मा देखा कोई वैसे हैट इंजिन का परदा भड़ सकता है येस मतलब आप गेम खेलो ठीक है लेकिन थोड़ा आप इल्कुल इन से नहीं हो जाओ साहिए थोड़ा आप देखो के गेम है क्या अच्छा जो मुकाबला बच्चीयां कह रही है कि जी हमारे साथ दानली होई है तो तो हमारे साथ उनके रेफरी मुझूद हैं असलाम अलेकुम भाई कैसे हैं जो आलेकुम जानते तो वह बिचारी बहुत चुटी लड़की थी और वो से कुछ पता ही नहीं था गेम के मतालिक मैंने कई दफ़ाँ उने मुकाबले के दौरान में इंटिमेट किया कि आप गल पर पूरा कर लिया वरना शायद वो दूसरी वाली डिस्कॉलिफाई हो जाती है तो मैंने कई दफा समझाया फिर मैं रेफरी गृप तक ले गया रेफरी गृप शुरूर रेफरी गृप में यह होता है कि रेफरी आपके हातों को बंद करता है उसमें आपने बाड़ी को हातों को मूव नहीं करना हो था लिकिन वह खातून उनको दूसी वाली था अनारी थी लेकि वो ताकत में जयादा थी और उन्हें दूसरी वाली जो थि वहार गे यह होता है एक नेचरल है शायद हम लोग भी जब लूस करते हैं हम थोड़ा सा दिमाग में आता है लेकिन यह कि अपनी गेम अच्छी करनी जी कभी कबार इस तस्थियात में से कुछ एक्सेप्शनल केसे होते हैं कि जिन से वाकी रेफरी मिले होते हैं दुन्या में आप सुन ऐसा जब इन्वाल्व हो जाएगा तो फिर बंदे की जाती इमानदारी के पर बात आएगी फिर पता चलेगा बंदे की तरभियत कैसी होगा इसलाम में तो यह है कि जिसके ओपर अदल का डाल दिया जाए वज़री और उसने फिर इंसाफ करना ही करना है तो उसको कितना बहुत बड़ी बात है बहुत बड़ी बात है भाईजन बहुत बहुत शुक्रिया है बहुत है बहुत बहुत